जी जी।
आप पहुंची हैं, गा के जरा बताइए।
अरे जागो रे जागो देश के मतदाता, अरे जागो रे जागो उत्तर प्रदेश के मतदाता, अरे जागो रे जागो मेरी बहिनी रे फौजी रे, जागो रे जागो मोरे ननदी सहेली रे, जागो रे जागो उत्तर प्रदेश के मतदाता। बस यही कहना चाहूंगी कि आ, अभी भी यदि वोट नहीं डाला है तो घर से बाहर निकलिए और वोट डालिए और सपरिवार आकर के लोकतंत्र के इस उत्साह में भाग लेकर के आ, आ, नागरिक होने का फर्ज तो अपना निभाएं। सब लोग ये बात कहते हैं वीरेश, लेकिन मैं बार बार कहती हूँ कि हम ये कहते हैं कि नागरिक होने का दायित्व तो निभाएं, सही है, लेकिन देखिए हर त्योहार हर उत्सव साल में एक बार आता है। लोकतंत्र का इतना बड़ा उत्सव पांच साल में एक बार आता है। तो मुझे लगता है ये बात सिर्फ आपकी एक नागरिक होने के दायित्व की ही नहीं, आपकी सामाजिक आकांक्षाएं भी, आप कैसा प्रदेश चाहते हैं, कैसा देश चाहते हैं, हमारी आने वाली पीढ़ी के लिए कैसा भविष्य देखते हैं, ये सब सोचते हुए जिम्मेदारी से वोट कीजिए और जरूर कीजिए।
महिलाओं के लिए एक गाना बस।
कई बार लड़कियों के लिए, महिलाओं के लिए होता है कि वो लाइन नहीं लगाना चाहती, आ, उनको उनके पतियों को, पति को लगता है कि भाई पत्नी को कैसे ले जाएं, आ, बहुत देर लाइन में लगना पड़ेगा। मैं कहना चाहूँ, होता है, तो मैं कहना चाहूंगी कि भाई चुनाव आयोग ने इतनी अच्छी व्यवस्था प्रशासन ने की है, लाइन में नहीं लगना पड़ेगा।
छुई मुई है।
ऐसे लोगों के लिए घर में बैठे तू काहे लजात हो, घर में बैठे तू काहे लजात हो, अरे वोट डारे काहे नहीं जात हो, लाइन लगने में काहे अलसात हो, लाइन लगने में काहे लजात हो, वोट डारे काहे नहीं जात हो, घर में बैठे तू काहे अलसात हो, वोट डारे काहे नहीं जात हो। तो आज त्योहार है लेकिन छुट्टी का दिन नहीं है, वोट डालिए फिर छुट्टी मनाइए।
मालिनी जी हमारे साथ थी, बहुरिया के साथ भी आई हैं और अपनी सासू माँ के साथ भी आई हैं जो व्हील चेयर पे हैं, और बहुरिया दिल्ली से आई है, वो भी मतदान करने आई हैं। आप बताइए, मतदान करने दिल्ली से आ गई हैं और अभी आपकी सासू जी कह रही थी कि जो छुई मुई है घर से निकले मतदान करें।
<laughs> जी बिल्कुल, सबको आज के दिन आके अपना दिन इसी चीज़ में व्यस्त करना चाहिए, वोट डालने में, और परिवार के सारे लोगों को आके मिलके वोट डालने आना चाहिए।
हाँ,
जैसे हमारा परिवार आया पूरा, ये एक हमारे घर में एकदम जैसे कोई त्यौहार होता है उस तरीके से दिन है आज, तो हम सब इसी तरीके से आए हैं और सब लोग आए आज वोट डालने।
हाँ। ससुराल में आने के बाद पहली बार मतदान करने जा रहे हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल, और अब मैं बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ कि हम पूरा परिवार के साथ यहाँ पे आ सकते हैं, तो बस इसी की बहुत खुशी है आज।
हाँ,
और जी बिल्कुल बिल्कुल जी, दादी हैं, दादी भी आई हैं वोट डालने।
ये दादी भी हैं साथ में हैं?
ये हमारी दीदी है।
अवस्थी जी, अवस्थी, अवस्थी जी की बेटी भी हैं, ये भी शादी के बाद पहली बार मतदान कर रही हैं।
जी एकदम। और मुझे तो लगता है कि मतदान जो है एक फेस्टिवल की तरह ही होना चाहिए। जैसे होली दिवाली ईद है वैसे ही मतदान भी एक दिवस की तरह मनाना चाहिए। और हमारे पास कोई हक नहीं है सरकार के बारे में क्रिब करने का, कुछ करने का, अनलेस आपने अपना वोट का जो ड्यूटी है और राइट है वो दोनों एक्सरसाइज किया हो।
Malini Awasthi के अलावा आप भी लोक गायिका हैं, ये भी इनसे कहूंगा कि ये गा के ही बताएं।
बस एक लाइन गाऊंगी क्योंकि मैंने मम्मी को गाते हुए सुना है। अरे जागो रे जागो, अरे जागो रे जागो देश के मतदाता, अरे जागो रे जागो देश के मतदाता।
एक लाइन और कोई महिलाओं के लिए, लड़कियों के लिए, तभी तो निकलेंगी।
आप वो मम्मी से ही सुन लीजिए।
नहीं, मम्मी ने बताया, आप भी, आप भी बताइए।
नहीं, मैं, मैं बस महि-,
मम्मी को पूरे देश ने सुना, आपका भी सुनना चाहता
नहीं, बस मैं बस महिलाओं के लिए ये कहूंगी कि महिलाएं अपने घरों से निकलें और अपने हस्बैंड से इन्फ्लुएंस होकर के वोट ना डालें।
हाँ। अच्छा,
अपनी सोच, अपनी समझ और अपनी परख के हिसाब से वोट डालें।
अपने पति से ना प्रभावित है। देखिए इनके पति भी खड़े हैं, अवस्थी जी के बेटे हैं। आप प्रभावित तो नहीं है इनसे?
बिल्कुल भी नहीं, हमारी जो सोच है वो हमारी सोच है, इनकी जो सोच है इनकी सोच है। <laughs> बिल्कुल
नहीं, बिल्कुल हम लोग का ये कहना है, सबसे यही है कि परिवार में जरूरी नहीं है कि एक परिवार का एक आदमी वोट डालकर आए, परिवार का हर आदमी जो है वोट डालकर आए, हर आदमी का है और हर आदमी की सोच अलग हो सकती है। और।
जाहिर सी बात है, आप, आप लगभग 80 साल की उम्र में आप मतदान करने पहुंची हैं, क्या अपील करेंगी?
मतदान तो देखिए मरते दम तक करना चाहिए। अगर देखिए हम चल नहीं सकते तो इन लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मुझे मतदान केंद्र तक लेके आए अपना, जब तक हम जिंदा हैं तब तक मतदान कर, वोट, वोटिंग, वोटर अधिकार हमारा, उसको हम एक्सरसाइज करें।
जो बुजुर्ग लोग हैं, जिनके बच्चे हैं, उनसे आप क्या अपील करेंगी कि लोगों को घर,
अपने घर, अपने घर में चाहे, चाहे चल सकते हैं चाहे नहीं चल सकते हैं, अपने ब-, गो, गोदी में व्हील चेयर में लेके आए, गोदी में उठा करके लेके आए, पर उनसे मतदान एक, एक वोट जो उनका जो है, उनका अधिकार जो है उसका, उसको जरूर वो करें। ये, ये बच्चों का कर्तव्य है।
बच्चों का कर्तव्य है कि अपने बुजुर्ग माँ बाप को मतदान के केंद्र पर लाएं, चाहे व्हील चेयर पर हों। तो अवनीश अवस्थी की ये माता जी हैं और उनकी बहू हैं, उनके बेटे हैं, उनकी बेटियां हैं। Malini Awasthi जी को सभी लोग जानते हैं। तो अपर मुख्य सचिव गृह ने मतदान के लिए अपील भी की है और कहा है कि पूरे प्रदेश में शांतिपूर्ण तरीके से मतदान चल रहा है। कैमरामैन हरिओम के साथ वीरेश पांडे, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।